इसराइल के दूतावास के पास IED ब्लास्ट हुआ है दिल्ली में। गृह मंत्री AmitShah ने घटनाक्रम की जानकारी ली है। दिल्‍ली पुलिस सुरक्षा एजेंसियों के संपर्क में है गृह मंत्री। और इस वक्त की बड़ी खबर देखिए जो हम आपको बता रहे हैं, इजराइल के दूतावास के सामने शाम 5:05 पर दिल्ली में एक धमाका हुआ, जिसके बाद हड़कंप मच गया। दिल्‍ली पुलिस की गाड़ियां, तमाम सुरक्षा बल, दिल्‍ली पुलिस के जवान, फायर ब्रिगेड और ये सब वहां पर पहुंचे, फॉरेंसिक टीम पहुंची। जितेंद्र शर्मा इस वक्त हमारे साथ जुड़ चुके हैं। जितेंद्र, अभी फिलहाल क्या अपडेट है इस पूरे मामले पर, क्या हो रहा है वहां?
जी बिल्कुल, देखिए अभी भी दिल्‍ली पुलिस की स्पेशल सेल मौके पर मौजूद है। मैं चाहूंगा लाइव तस्वीरें आपको दिखाना, ठीक सामने देखिए दिल्‍ली पुलिस के तमाम आला अधिकारी इस वक्त मौके पर मौजूद हैं। जैसे ही ब्लास्ट की खबर आई, दिल्‍ली पुलिस के मुखिया SN Srivastava ने तुरंत तमाम आला अधिकारियों को स्पॉट पर पहुंचने का आदेश दिया। स्पेशल सेल की टीम को यहां भेजा गया है। तमाम स्पेशल सेल के भी आला अधिकारी इस वक्त मौके पर मौजूद हैं, जो फॉरेंसिक टीम के साथ जो भी सबूत हैं, जो भी सुराग हैं, वहां से इकट्ठा करने की इस वक्त कवायद फॉरेंसिक टीम के साथ वहां चल रही है। दरअसल जो सूत्रों के मुताबिक जो खबर आ रही है, वहां से कुछ बॉल बेयरिंग वहां से बरामद हुए हैं और ये भी बताया जा रहा है कि IED का इस्तेमाल हुआ है, लेकिन किसी तरीके की वायरिंग वहां पर नहीं मिली है और एक फ्लावर पॉट के अंदर उसको प्लांट करने की कोशिश की गई हो, ऐसा शुरुआती तफ्तीश में पुलिस को लग रहा है, और चलती गाड़ी से उसको वहां प्लांट करने की कोशिश की गई हो। तो ये वो शुरुआती तफ्तीश है जो अभी तक पुलिस के सामने आई है, लेकिन पुलिस का कहना है कि जानने की कोशिश की जा रही है कि अगर इसके पीछे किसी शरारती तत्व की मंशा थी तो आखिरकार क्यों थी, क्यों इसी जगह को चुना गया, क्योंकि यहाँ से महज 150 मीटर की दूरी पर इजराइल एम्बेसी है। तो ऐसे में बेहद संजीदगी से पुलिस के लिए इस पूरे मामले की तफ्तीश करना जरूरी हो जाता है। हाई सिक्योरिटी जोन है और यही वजह है कि देखिए तमाम दिल्‍ली पुलिस के आला अधिकारी, IB के अधिकारी इस वक्त स्पॉट पर मौजूद आपको साफ तस्वीरों में दिखाई दे रहे होंगे और बेहद संजीदगी के साथ पुलिस मामले की तफ्तीश कर रही है।
जितेंद्र, जानकारी ये भी आ रही है कि CISF ने एक हाई अलर्ट जारी किया है और गृह मंत्री खुद सुरक्षा एजेंसियों के और तमाम अथॉरिटीज के संपर्क में एजेंसीज के और पूरी जानकारी ले रहे हैं वो। तो कितनी गंभीर स्थिति माने फिलहाल इसको?
जी बिल्कुल, देखिए नई दिल्ली के अंदर, वो भी हाई सिक्योरिटी जोन के अंदर इस तरीके का ब्लास्ट होना तो कहीं ना कहीं चिंता का विषय जरूर है। और यही वजह है कि खुद गृह मंत्री ने Delhi police commissioner SN Srivastava से पूरी स्थिति का जायजा लिया और उसके बाद दिल्ली इस वक्त हाई अलर्ट पर है और साथ ही जितने भी बॉर्डर के इलाके हैं वहां भी सिक्योरिटी इस वक्त बढ़ा दी गई है। और ख़ास बात यहाँ पर यह है कि जितने भी इस इलाके में जो CCTV लगे हुए थे, ये देखिए आप, बेहद हाई सिक्योरिटी जोन है, ये दोनों तरफ आपको बंगले दिखाई दे रहे होंगे, तमाम VVIP यहाँ रहते हैं।
ठीक है,
तो जितने भी CCTV यहाँ लगे हुए थे उनकी फुटेज को खंगालने का काम इस वक्त दिल्‍ली पुलिस की एक टीम कर रही है ताकि आरोपियों तक जल्द से जल्द पहुंचा जा सके।
ठीक है,
जी।
शुक्रिया जितेंद्र आपका इन तमाम जानकारियों के लिए। तो देखिए, दिल्ली में तो अलर्ट जारी कर ही दिया गया है, इसके अलावा अयोध्या से जुड़ी जानकारी भी आ रही है कि वहां भी अलर्ट जारी किया गया है। तमाम जो अहम जो वहां के भवन है, जो बिल्डिंग्स है, उनके लिए अलर्ट जारी किया गया है। तो जानकारी अब ये आ रही है कि धीरे धीरे लगातार दिल्‍ली पुलिस इस पूरे मामले की छानबीन शुरू कर रही है।
TV9 Bharatvarsh और TV9 Bangla प्रस्तुत करते हैं पश्चिम बंगाल चुनाव पर सबसे बड़ा कॉन्क्लेव।
What Bengal thinks today देखिए 30 जनवरी दिन भर।